बहुत से लोगों ने पूछा है कि आयुर्वेद एक संपूर्ण विज्ञान है और आयुर्वेद के अंदर बालों की समस्याओं को लेकर क्या कहा गया है। क्या आयुर्वेद के अंदर भी बालों की उन सब बीमारियों का समाधान है जो आज के समय में देखने में मिलती हैं? मैं doctor Mukesh Agarwal, VHCA Hair Clinic YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। आयुर्वेद विश्व का सबसे प्राचीन विज्ञान है। ये सबसे प्राचीन चिकित्सा शास्त्र है जिसके अंदर बहुत सी बीमारियों और उनके निदान के बारे में बताया गया है। Trichology भी एक उभरता हुआ विज्ञान है, उभरता हुआ साइंस है जिसके अंदर बालों की बीमारियों का इलाज किया जाता है। आयुर्वेद चिकित्सा शास्त्र के अंदर Hair Science यानी Trichology के बारे में बहुत सी बीमारियां और उनके समाधान के बारे में बहुत कुछ कहा गया है। अगले कुछ वीडियोस के अंदर हम आयुर्वेद में Trichology क्या कहती है या आयुर्वेद में Hair Science के बारे में क्या-क्या वर्णित है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। कैसे आयुर्वेद के अंदर Hair Science को उद्धृत किया गया है, इन सब बातों की हम जानकारी प्राप्त करेंगे। आयुर्वेद के अनुसार बालों की उत्पत्ति कैसे होती है, उसका पोषण कैसे होता है, बालों में क्या-क्या व्याधियाँ होती हैं, क्या-क्या बीमारियाँ होती हैं और उनका क्या-क्या समाधान है, और विशेष बात कि हम बालों की देखभाल कैसे कर सकते हैं। आयुर्वेद एक जीवन का विज्ञान है। आयुर्वेद के अनुसार प्रिवेंटिव चिकित्सा पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है। आयुर्वेद का कहना है कि prevention is better than cure, यानी बीमारियों की उत्पत्ति के बाद तो समाधान कोई भी थेरेपी कर सकती है, लेकिन बीमारी पैदा ही ना हो इस तरह का हमारा आहार विहार केवल और केवल आयुर्वेद में ही वर्णित है। आयुर्वेद के अनुसार हमारी दिनचर्या और ऋतुचर्या अगर होती है तो हम बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। यही आयुर्वेद का विधान है, इसलिए इसे जीवन का विज्ञान यानी लाइफ साइंस कहा गया है। आयुर्वेद के अनुसार बालों को यानी हेयर को केश कहा जाता है और केश को अस्थि की उपधातु या मल कहा गया है, यानी अस्थि के मल के रूप में केशों की उत्पत्ति होती है, बालों की उत्पत्ति होती है। हमारे यहाँ पर जितनी भी आयुर्वेदिक संहिताएं हैं, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, वाग्भट संहिता आदि, इनमें बालों की बीमारियां और उनके इलाज के बारे में काफ़ी कुछ दिया गया है। अगले बहुत से वीडियोस के अंदर हम इन सभी बालों की बीमारियों और उनके समाधान के बारे में जानेंगे और ये भी जानेंगे कि प्रकृति के अनुसार बालों का रंग किस तरह का होता है, संस्कृत के अंदर बालों के विभिन्न नाम क्या हैं, बालों के पर्यायवाची क्या हैं और बॉडी पार्ट्स के हिसाब से बालों के क्या विभिन्न नाम हो सकते हैं, और बहुत सी बातों पर प्रकाश डालने का मैं प्रयत्न करूंगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियोस अच्छे लगते होंगे। आप इन्हें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और जिन विषय पर आप वीडियो बनवाना चाहते हैं उन्हें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत, जय हिंद।